Hello everyone, cooking with Rupali में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे कड़ी पत्ता से हेयर ऑयल और हेयर मास्क। तो फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कड़ी पत्ता हम खाने में बहुत बार इस्तेमाल करते हैं, पर आज हम इसी कड़ी पत्ता से बनाएंगे तेल और हेयर मास्क स्मूथ, सिल्की और डैंड्रफ फ्री बालों के लिए। कड़ी पत्ता में बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिससे हमारे फ्रीजी और पतले बाल हेल्दी बनते हैं। अगर आपके बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं तो कड़ी पत्ता का तेल आपके लिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे हमने पैराशूट का कोकोनट ऑयल लिया है। यहाँ पे आप जो चाहे उस ब्रांड का ऑयल ले सकते हो। अगर घर पे निकाला हुआ कोकोनट ऑयल है तो और भी बेहतर। मैं आपके साथ घर पर ही कोकोनट ऑयल कैसे निकालते हैं उसका वीडियो डेफिनेटली शेयर करूंगी। हमें फ्लेम बहुत ही स्लो रखना है, ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। कड़ी पत्ता में अच्छी खासी मात्रा में calcium, protein, vitamin A, B, C पाया जाता है। बालों के लिए तो ये प्राकृतिक टॉनिक है जो बालों को काफ़ी तेज़ी से बढ़ाता है। कड़ी पत्ता का उपयोग आप तेल के अलावा पानी में भी उबाल कर कर सकते हो। तो देखिए, हमने यहाँ पे फ्रेश कड़ी पत्ता लिया है। इसे हमने डंठल से अलग कर दिया है और धोके पंखे के नीचे ड्राई किया है। तो दोस्तों, आज हम कड़ी पत्ते का ऑयल तो निकालने वाले ही हैं, पर उसी के साथ साथ जो वेस्टेज निकलेगा उससे हम बढ़िया सा हेयर पैक बनाएंगे, जिसे आप हफ्ते में एक बार इस्तेमाल कीजिए और बालों को स्मूथ और सिल्की बनाइए। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक झारा ले लेते हैं और पत्तों को तेल में डालेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा कड़ी पत्ता हम डाल के देखते हैं कि तेल हमारा गर्म हुआ है या नहीं। जी हाँ, बढ़िया से तेल गर्म हो चुका है। अब सारे पत्तों को थोड़ा थोड़ा करके डाल लेते हैं। लगातार हिलाते हुए पत्तों को हम बढ़िया से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। दोस्तों, क्या आपको पता है, कड़ी पत्ता सिर्फ बालों के लिए ही नहीं बल्कि खून की कमी से भी छुटकारा दिलाता है, लीवर को भी मजबूत बनाता है, शुगर को कंट्रोल में रखता है, उसी के साथ कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। इतने ज़्यादा बेनिफिट्स के साथ लोडेड है ये चीज़। इसका आप खाने में भी उतना ही इस्तेमाल करें, उसी के साथ साथ आप बालों को भी अच्छे से ऑयल बना के इसका मसाज करें।
अगर आप हफ्ते में कम से कम 2 बार कड़ी पत्ता के ऑयल से अपने बालों को मसाज करेंगे तो डेफिनेटली आपको इसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। आपके बाल जल्दी ही घने, लंबे और डैंड्रफ फ्री हो जाएंगे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, कड़ी पत्ता बहुत सस्ता भी होता है, है ना। और हाँ, एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, कड़ी पत्ता के पानों में बिल्कुल भी पानी की मात्रा ना हो, ये अच्छी तरह से पंखे के नीचे ड्राई होने चाहिए। तो दोस्तों, आज हम कड़ी पत्ते का ऑयल तो निकालने वाले ही हैं, पर उसी के साथ साथ जो वेस्टेज निकलेगा उससे हम बढ़िया सा हेयर पैक बनाएंगे, जिसे आप हफ्ते में एक बार इस्तेमाल कीजिए और बालों को स्मूथ और सिल्की बनाइए। तो इस तरह से हम एक भी चीज़ वेस्ट नहीं करने वाले हैं। अब हम इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं, रूम टेम्परेचर पे आना चाहिए। तो दोस्तों, हमारा ऑयल जो है पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए, ये उठा के ऐसे हाथ से भी आप तोड़ सकते हो, इतना बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई हो गया है। देखिए, हमारा कड़ी पत्ता बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक छन्नी की सहायता से इसे बढ़िया से छान लेंगे। आप अगर चाहे तो छन्नी से अगर नहीं छानना है तो कोई भी कॉटन का कपड़ा लेके उसमें आप ये पत्तों को डाल के उन्हें बढ़िया से निचोड़ सकते हो। तो देखिए, हमारा बढ़िया सा कड़ी पत्ता का ऑयल बनके तैयार है। इसका रंग भी कितना सुंदर और ब्यूटीफुल लग रहा है, है ना। नेचुरल कलर है ये। अब ये जो हमारे पत्ते हैं ना, इन्हें हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इसमें बहुत सारा ऑयल है। तो देखिए, हमारा ऑयल बनके रेडी है। अब हम हेयर पैक बनाते हैं। तो हमने क्या किया है, कड़ी पत्ता के पत्तों को मिक्सी के जार में डाल दिया है। उसके बाद हम डालेंगे कम्प्लीटली 1 फुल लेमन, जिसका हमने जूस निकाल के रखा है। उसके बाद हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच घर पे जमाया हुआ दही। अब हम इसकी बढ़िया सी स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। देखिए तो ज़रा पेस्ट कितनी ब्यूटीफुल लग रही है, है ना। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ना ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा गाढ़ी। आप बढ़िया से इसे बालों पे आराम से लगा सकते हो। आप इस पेस्ट का इस्तेमाल बहुत सारे अलग-अलग तरीक़ों से कर सकते हो। अगर आप अंडा खाते हो तो इस पेस्ट में अंडे को मिला लीजिए और इसका एक बढ़िया से हेयर पैक बना लीजिए, उसे भी आप लगा सकते हो। अगर ये ट्रिक नहीं करनी है तो उसके अलावा अगर आप मेहंदी इस्तेमाल करते हो तो मेहंदी में भी आप इस पेस्ट को मिला के इसे भी बालों को लगा सकते हो।
इसमें आपको एडेड ऑयल डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि कड़ी पत्ता के पत्तों में पहले से ही ऑयल मौजूद था। तो देखा आपने, हमने एक चीज़ से कितनी अच्छी, बढ़िया और हेल्दी चीज़ें बनाई। हेयर पैक भी हो गया और हेयर ऑयल भी हो गया। तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसी के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। Till that time, see you and bye bye.